हाँ जी बेटा, यहाँ पे देखो, हम इस साइड में फेस वैल्यू पहले आपको करवा रही हूँ। तो जैसे हमारे पास डिजिट है five nine five five hundred ninety five तो हमने यहाँ पे जो अंडरलाइन डिजिट है उसकी फेस वैल्यू बतानी है, ठीक है? तो मैंने फेस वैल्यू की शॉर्ट फॉर्म डाल ली एफ़ वी यहाँ पे। तो हमने नाइन की फेस वैल्यू बतानी है। फेस वैल्यू बेटा वही डिजिट होता है जिस चीज़ की हमें फेस वैल्यू बतानी होती है तो वो उसका, उसकी फेस वैल्यू ही होता है, इसलिए यहाँ पे हम नाइन ही राइट करेंगे। ठीक है, नाइन की फेस वैल्यू नाइन ही होगी। और आगे देखो अंडरलाइन डिजिट क्या है, सिक्स। तो हमने सिक्स की फेस वैल्यू बतानी है तो सिक्स की फेस वैल्यू क्या होगी, सिक्स ही होगी। ठीक है, यहाँ पे हमने सिक्स राइट कर लिया। आगे फिर बेटा देखो फोर थ्री सिक्स, इसमें भी हमने सिक्स की फेस वैल्यू बतानी है तो फेस वैल्यू सिक्स की तो यहाँ पे भी सिक्स ही होगी। ओके, आगे बेटा टू सेवन फोर, तो इसमें टू की फेस वैल्यू बतानी है हमने, तो टू की फेस वैल्यू क्या होगी, टू। आगे एट नाइन वन, इसमें वन की फेस वैल्यू बतानी है हमने, तो वन की फेस वैल्यू क्या होगी, वन। आगे बेटा हमने प्लेस वैल्यू बतानी है। अब देखो यहाँ पे हमें नंबर लिखे गए हैं यहाँ पे, और ये वन डिजिट जो है वो अंडरलाइन किया गया है, और यहाँ पे हमने प्लेस वैल्यू बतानी है। अब देखो यहाँ पे प्लेस वैल्यू की मैंने शॉर्ट फॉर्म पी वी लिख लिया है, ठीक है। तो हमने सिक्स की प्लेस वैल्यू बतानी है, तो ये इधर से स्टार्ट करेंगे, ये वंस वाला है, ये टेंस वाला है डिजिट, और ये क्या है, हंड्रेड वाला डिजिट है। तो हमने जो डिजिट की हमने जिस भी डिजिट की प्लेस वैल्यू बतानी है उसको पहले हम राइट करेंगे, उसके बाद हम उसके पीछे जितने भी डिजिट होंगे उतनी हम जीरो बना देंगे, ठीक है, ऐसे। तो सिक्स की प्लेस वैल्यू क्या होगी, सिक्स हंड्रेड। आगे है बेटा प्लेस वैल्यू हमने नाइन की बतानी है, तो हमने नाइन की प्लेस वैल्यू बतानी है। सबसे पहले हम नाइन को ऐसे एज it right कर लेंगे, और उसके पीछे कितने डिजिट हैं, वन डिजिट है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे वन जीरो बना देनी है, तो नाइन की प्लेस वैल्यू क्या होगी, नाइन्टी। ओके, अब देखो बेटा हमारे पास नंबर है एट हंड्रेड एट्टी सेवन, तो हमने अंडरलाइन डिजिट सेवन है तो सेवन को एज it ऐसे ही लिखा, और हमने सेवन की प्लेस वैल्यू लिखनी है तो सेवन के पीछे कोई भी जीरो नहीं, कोई भी डिजिट नहीं है, इसलिए सेवन की प्लेस वैल्यू क्या होगी, सेवन ही होगी, ठीक है। आगे seven hundred five fifty two, ठीक है, तो हमने फाइव की प्लेस वैल्यू राइट करनी है, तो फाइव को एज it ऐसे ही राइट करेंगे, और उसके पीछे कितने डिजिट हैं, वन डिजिट है, तो वन जीरो इसके पीछे राइट कर देंगे, तो फाइव की प्लेस वैल्यू क्या होगी, फिफ्टी। आगे फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव, तो यहाँ पे प्लेस वैल्यू हमने राइट करनी है फोर की, तो फोर की, हाँ जी, फोर की प्लेस वैल्यू क्या होगी, हम फोर को एज it ऐसे ही राइट कर लेंगे, और उसके पीछे कितने डिजिट हैं, फोर को हमने एज it ऐसे ही राइट किया और उसके पीछे टू डिजिट हैं, तो हम टू जीरो से बना देंगे यहाँ पे, तो फोर की प्लेस वैल्यू क्या होगी, फोर हंड्रेड। ठीक है, तो मैं, मुझे उम्मीद है बेटा आपको अच्छे से फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू की समझ आ गई होगी, और आपने अपनी रफ नोटबुक पे इसकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे से, ठीक है। Thank you, have a nice day.